नमस्कार, मैं सतीश मेहरा। आज राज, राजनीति से हटकर कुछ खेलों की बात करते हैं। खेल जगत में विशेषकर कुश्ती की दुनिया में साक्षी मलिक का एक बड़ा नाम है। साक्षी मलिक ने रियो ओलंपिक 2016 में कांस्य पदक जीतकर देश का नाम रोशन किया है। इससे पहले भी साक्षी मलिक ने राष्ट्रमंडल खेलों और कई अंतर्राष्ट्रीय खेल प्रतियोगिताओं में पदक जीते और देश का गौरव बढ़ाया है। अब उन्होंने अपनी विटनेस नाम से आत्मकथा लिखी है। इस आत्मकथा के सहलेखक जोनाथन सिल्वराज हैं। साक्षी मलिक ने अपनी इस बायोग्राफी में खेल की दुनिया से जुड़े और खिलाड़ियों से जुड़े कई खुलासे किए हैं। साक्षी मलिक का नाम तब और ज़्यादा चर्चित हुआ जब साक्षी मलिक, विनेश फोगाट, बजरंग पुनिया और अन्य पहलवान खिलाड़ियों ने मिलकर रेसलिंग फेडरेशन के अध्यक्ष ब्रजभूषण शरण सिंह के खिलाफ दिल्ली में एक बड़ा आंदोलन किया था। इस आंदोलन की वजह से आम जनता की सहानुभूति भी इन पहलवानों ने बटोरी। अब ब्रजभूषण सिंह का केस दिल्ली न्यायालय में है। इस आंदोलन के बाद विनेश फोगाट ने पेरिस ओलंपिक में हिस्सा लिया और वह ओलंपिक में अयोग्य घोषित होने के कारण पदक जीतने में वंचित रही थी। हालाँकि विनेश फोगाट ओलंपिक में पदक नहीं जीत पाई, लेकिन उनको देशवासियों ने बड़ा सम्मान दिया और उनके प्रति सहानुभूति जताई। इस सहानुभूति को कैश कर कांग्रेस पार्टी ने आगे बढ़कर विनेश फोगाट को और बजरंग पुनिया को राजनीति में शामिल किया। विनेश को हरियाणा विधानसभा के चुनाव में जुलाना विधानसभा क्षेत्र से उम्मीदवार बनाया और वे चुनाव जीतकर विधायक भी बन गई। अब साक्षी मलिक की विटनेस नामक आत्मकथा प्रकाशित हुई है। अपनी इस आत्मकथा में साक्षी मलिक ने आंदोलन की गतिविधियों का खुलासा करते हुए कहा कि दिल्ली में उनके विरोध प्रदर्शन के दौरान उनके नज़दीक की लोगों ने विनेश और बजरंग के दिमाग में लालच भरना शुरू किया तो उनके विरोध प्रदर्शन में दरार आने लगी। इसी लालच के चलते बजरंग पुनिया और विनेश फोगाट को 2023 एशियाई खेलों के ट्रायल में छूट दी गई। साक्षी ने अपनी विटनेस में लिखा है कि उन्होंने छूट लेने का फैसला नहीं लिया। साक्षी ने अपनी किताब में यह भी लिखा है कि बजरंग और विनेश की ट्रायल से छूट लेने का आंदोलन पर ज़्यादा असर पड़ा। इससे हमारा विरोध प्रदर्शन भी बुरी तरह प्रभावित हुआ था। न केवल विरोध प्रदर्शन की छवि बुरी तरह प्रभावित हुई थी, बल्कि उनके समर्थकों ने यह सोचना शुरू कर दिया था कि पहलवान अपने स्वार्थ के लिए विरोध कर रहे हैं। अपनी विटनेस बायोग्राफी में साक्षी ने पूर्व पहलवान बबीता फोगाट पर भी अपने स्वार्थ के लिए विरोध प्रदर्शन का फ़ायदा उठाने का आरोप लगाया है।